विल्कम बैक टू माई चैनल वन्स गें तो आगात है आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से तो लीजिए फाइनली ओफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो गया है प्रेस रिलीज जारी हो गई है उत्राखन लोग से वा आयोग की ओर से जो पहले चरण की चार एक्जामनेशन हो होने वाला थे तो पूरी कहान इस वीडियो में मैं आपके शार शेयर करने वाला हूँ मेरे साथ आवन तक बने रहीएगा चलिए शुरू करते हैं लेकिन इसे पहले आप चैनल पे नए है तो लाइप कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें उसके लावा आप हमें टेलीग कि अधिनस सेवा चैन आयो के एक्जाम थे यहां पर आप देख सकते हैं उत्राखन लोक सेवा आयो के अध्यक्ष डक्टर राकेश कुमार की अध्यक्ष्चा में 20 सिप्टेंबर 2000 को माननी आयो की बैठक आहूत की गई बैठक में माननी सदेश सिकन आप देख सकते हैं यहा प्रिक्षाओं का बिग्यापन, प्रकासन और उनकी प्रस्तावी तिथियां निम्न है परिक्षाओं को लेकर तो आप देख सकते हैं पूरी डिटेल यहां पर जो है हाना कि हमने इसके बारे में कल ही आपको डिटेल में इंफोमिशन दे दिये लेकिन यह ओफिशियल निउ तो आप देख सकते हैं जो सबसे पहले होगी परिक्षा वो होगी आपकी पुलिस की जहां पर 1521 पोश्टों को लेकर बिग्यापन जारी होगा आपका 7 अक्टूबर 2022 से परिक्षा की तिथि की सूचना संबंदी बिग्यप्ति इसमें जो है कोई भी कैंड़ेट फीड से र 18 दिसंबर 2022 कि अगर आज से आप कैल्कुलेट कर ले तो आपके पास दो से लेकर धाय मैने अप्रॉक्श्मेटली यहां पर बसते हैं दूसरा है राज्यस उप निक्षक लेकपाल का जिसका जो फॉर्म आएगा वो 14 अक्टूबर होगा इसमें आप जो है न्यू नी होगा या डारेक्ट एक्जामनेशन होगा या फिर एक्जामनेशन के बाद जो है फिजिकल होगा अब इसका सवाल जो है आयोक को हमने दागा है अब देखते हैं आयोक का उसका कोई रिप्लाई आएगा तो हम आप तक पहुशाने की पूरी कोशिश करेंगे चले बाकी है वन आरक्षी तो वन आरक्षी का 21st अक्टूबर को आएगा फोर्म और जो एक्जामनिशन होंगे आपके 22nd of January 2023 को होंगे और लास्ट में होगा सहायक लेखाकार ये वही पेपर है जिसको लेकर रद कराने को लेकर काफी अंगामा हो था बाद मैं जो अधिनस सिवा चहनायक इसको रद कर दिया गया था अठाइस अक्टूबर इसका फॉर्म आएगा और 2012 फरवरी 2023 को जो है इसका एक्जामनिशन होगा तो पहली चार वड़ी एक्जामनिशन की लिश्ट आ गई है बांकि आप में से कौन-कौन सा फॉर्म इन्हों आपने भरा है मुझे कॉमेंट से बांकि आप चैनल पर पहले बार आ रहा है तो सब्सक्राइब जरूर करें बांकि आप हमें टेलिग्राम से भी जूर सकते हैं डिस्किसिंट बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा थैंक्यू फॉर्चिंग में